बिस्मिल्लाहिर रहमाल रहीम अस्सलाम अलेकम मैं हूं साबराइफ हैं आप देख रहे हैं विल जिफास पूर आज की वीडियो में हम आप सो कुछ हम्जीद कहते हैं आज हम बनाएंगे आडू का मिलक्षेक बनाना बड़ा ही सारा है और पीने में ये बहुत ज़रा मज़द ये पार लेंगे, बिस्मिल्लाहिर राहमान ररहीम इस तरह से हम सारे आड़ी चेल कर इनसे गुठलिये निकाल लेंगे सारे आड़ू के छिलके उतारने के बाद हमने इस तरह से आड़ू कार लिए और गुठलिये निकाल लिए अब हम आड़ू ग्रेंडर में डाल लेंगे अड़ू को ग्रेंडर में डालने के बाद अब हमने निकी दूद गर्म कर के थंदा है दूद के ऊपर गाडी मलाई आ चुकी है अगर आड़ू को ग्रेंडर का अगर आपका दूद गर्णा ना हो तो इसमें करेंड भी दॉल जासकतीा है थोड़ा सा दूर डालने के बाद उपane ड़क देंगे और अच्छी तरह से ग्राण कर लेंगे कि है मैं कि थोड़ा सा दूर डालकर हमने अरुं को कि परन कर लिया है अरु हमारे मलाईजा से हो vaan現在 हम सब grid देंगे चीनी चीनी इसमें थोड़ सी ज्याला डालेंगे क्योंकि आज कल आडू का सीजन शुरू हुआ है आजकल आडू मेठे नहीं होते हैं कि चिन डालने के बाद फिर से दूड डाल देंगे उपर डखरां देंगे फिर से गरान करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बरफ आडू का मिलक शेक जब बरफ से रगड खाएगा तो इसमें चमक आ जाएगी देखने में खूब सूर्त लगेगा और मिलक शेक का जैका ही बढ़ जाएगा अब आडू का मिलक शेक हमारा त्यार हो चुका है तो माशाला यह देखें बहुत अच्छा हमारा अडू का मिलक शेक त्यार हुआ है अब हम इसे ग्लासों में नकालेंगे बिस्मिल्लाहर राह्मार रहीं तो माशाला यह देखें देखने से ही खूबसरत लग रहा है इसी तरह से हम बाकी में लक्षेक भी बना लेंगे तो माशाला आडू का जूस हमारा त्यार हो चुका है बिस्मिल्लाहर रह्मार रहीं इसे भी जग में डाल लेंगे बिस्मिल्लाहर रह्मार रहीं तो माशालला माशालला हमारा आडू का मिलेक्षा बहुत अच्छा त्यार हुआ है आप भी गर में बनाएं इन्शाला बहुत ज्यादा मज़ा आएगा अगर आपको यह मारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेर करें अपने दोस्त एहबाब के साथ और ज करें ताके हमारी हम नई है अनली वीडियो का नोटिफकेशन आपको जल जल मिल सके इसी के साथ हम यह दीजिए अजाज द्वाहों में याद रखिएगा अल्लाहाफेज आपको जल यह दो कि अजाज रखिएगा हम का उल्णी वीडियो दोच्त खिजएग।